स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल maths अड्डा में। चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। आज हम बात करेंगे एनटीपीसी के फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न हम देख रहे हैं कि किस राज्य के रसगुल्ले को जीआई टैग मिला है। जीआई टैग किस राज्य के रसगुल्ले को मिला है? तो ये आप देख सकते हैं उड़ीसा को जीआई टैग मिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि पृथ्वी की सबसे गहरी झील, झील के बारे में बहुत पूछा जा रहा है, इसके पहले पूछा गया था झील के बारे में। पृथ्वी की सबसे गहरी झील कौन है? तो ये बैकाल झील है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पाक जल संधि की किन दो देशों को अलग करती है? जो पाक का जल संधि है वो भारत और ऑस्ट्रेलिया को अलग करती है, ठीक है। अजंता और एलोरा के चौ-, चौथा नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं कि अजंता और एलोरो, एलोरा की किस संगठन ने विश्व विरासत घोषित किया, ठीक है। तो ये यूनेस्को ने किया, ठीक है। ये गुफाओं से भी बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, तो आप उसको देख सकते हैं। काकोरी कांड के बारे में पूछा था कि काकोरी कांड के बारे में पूछा था, काकोरी कांड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था, ठीक है। तो चलिए, ये काकोरी कांड जो था ना, ये 9 अगस्त 1925 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा था कि डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? तो 1 जनवरी 1955 ईस्वी को इसकी स्थापना हुई थी। एक क्वेश्चन पूछा, अगला क्वेश्चन कि बुकर प्राइज जीतने वाली सबसे सातवां नंबर में कि बुकर प्राइज जीतने वाली सबसे पहली भारतीय महिला कौन थी? ये 2016 में भी पूछा गया क्वेश्चन था और इस बार भी पूछा गया। तो देखिए कौन था जी? अरुंधति, अरुंधति रॉय जो थी ये उनको पहला बुकर प्राइज मिला था, ठीक है। मोपला विद्रोह कब हुआ था? ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि मोपला विद्रोह कब हुआ था। तो ये मोपला विद्रोह केरला के 1921-22 के आसपास हुआ था, ठीक है। भारत में जल क्रांति कब शुरू किया गया था? जल क्रांति आपको 5 जून 2015 में शुरू किया गया था, 5 जून 2015 में शुरू किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी, ठीक है। एक क्वेश्चन था कि पंचायत समिति या सदस्यता के लिए कितना उम्र चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए आपको अट्ठाईस, ए, सॉरी, इक्कीस साल उम्र होना चाहिए, ठीक है। इसके पहले पूछा था लोकसभा के लिए कितनी उम्र चाहिए, ठीक है, और अभी पंचायत के लिए पूछा है, ठीक है। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया था? नादिर शाह जो थे वो भारत पे कब आक्रमण किए थे, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में, अजंता की गुफाएं जो हैं ये महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। और देखिए इस बार ना मंदिर के बारे में बहुत पूछा जा रहा है, मंदिर के बारे में बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कौन मंदिर कहाँ स्थित है, तो सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो कोणार्क उड़ीसा में, ठीक है।
बहुरूपी गांधी किस, बहुरूपी गांधी पुस्तक किसने लिखा था? बुक से भी रिलेटेड एक दो क्वेश्चन पूछ ले रहा है, ठीक है। मेक्सिको का सर्वोच्च सम्मान किस भारतीय महिला को मिला, किस भारतीय महिला को मिला है मेक्सिको का? तो ये प्रतिभा देवी पाटिल थी, ये हमारे प्रेसिडेंट रह चुकी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर की स्थापना कब हुई थी? यानी कि एनआईसी, एनआईसी जो गवर्नमेंट का साइड होता है वो एनआईसी करके आता है, तो एनआईसी की स्थापना कब हुई थी? तो 1976 ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन पूछा था जानवरों के स्टडी को क्या कहते हैं? तो जानवरों को स्टडी को जूलॉजी कहा जाता है। और कंप्यूटर में पेस्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट यूज किया जाता है? इसके पहले पूछा था कॉपी करने के लिए क्या किया जाता है, तो कॉपी करने के लिए control C, control plus C दबाता है आदमी, और पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस भी करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पूछा था कि गुरु नानक साहब का जन्म कब हुआ था? तो गुरु नानक साहब का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। देखिए बिल पास होकर दोनों, दोनों सदनों से होता है, राज्यसभा और लोकसभा से जो होता है वो दोनों सदनों से होकर किसके पास जाता है? तो दोनों सदनों से होकर वो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति के पास जाता है, ठीक है। तो देखिए ये कुछ प्रश्न पूछे गए थे आज के डेट में, ठीक है। देखिए मैथ से कुछ रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि मैथ से आज, आज के डेट में ट्रिग्नोमेट्री से थोड़ा सा इधर ट्रिग्नोमेट्री से दो से तीन क्वेश्चन था, बॉडमास और सिंप्लीफिकेशन से चार से पांच क्वेश्चन रह रहे हैं, कैलकुलेटिव क्वेश्चन रह रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस से दो क्वेश्चन थे, एस आई सी आई से दो क्वेश्चन, टाइम स्पीड डिस्टेंस से दो से तीन क्वेश्चन, एवरेज से एक क्वेश्चन था, मीन मीडियन मोड से दो क्वेश्चन, डी I, D I से क्वेश्चन पूछ रहा है, चार्ट बना के दे रहा है दो क्वेश्चन, टाइम एंड वर्क से दो question, L C M S C F से एक क्वेश्चन, मेंसुरेशन से दो क्वेश्चन, ज्योमेट्री से दो क्वेश्चन और अलजेब्रा से दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इस तरीके से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसी ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।